दिग्रस शहर और नागरिक असुविधाओं का शायद चोली दामन का रिश्ता है। शहर में रास्तों की दुर्व्यवस्था, पुराने पुल की लचर हालत सहित सड़कों पर फैले गड्ढों के जाल, इन सारी तकलीफों में अब छत्रपति शिवाजी चौक पर जारी लीकेज पाइपलाइन सुधार काम की कछुआ गति ने और सोमवार को मानोरा रोड स्थित जीवन प्राधिकरण की पाइपलाइन फूटने से शहरवासियों की परेशानियों में इजाफा हो चुका है। आइए देखते हैं क्या है ये माजरा। कहते हैं जहाँ इच्छा शक्ति और जवाबदेही की कमी होती है, वहाँ पर नज़रअंदाजी की बदौलत समस्याओं का जाल लगातार गहराता जाता है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि दिग्रस शहर में संबंधित समस्याओं से जुड़े विभिन्न प्रशासकीय विभागों की नज़रअंदाजी के चलते नागरिक समस्याओं का अंबार घटने का नाम नहीं ले रहा। शहर की जनता एक अरसे से शहर के अंदरूनी और प्रमुख रास्तों पर फैले गड्ढे के जाल से त्रस्त है। इस संबंध में BCN news ने हाल ही में खबर प्रकाशित की थी, जिसके बाद नगर पालिका प्रशासन ने यहाँ शिवाजी चौक पर लीकेज पाइपलाइन की मरम्मत का काम शुरू तो किया, लेकिन नियोजन के अभाव में शुरू हुआ मरम्मत का ये काम बेहद ढीली गति से आगे बढ़ रहा है। ऐसे में इस रास्ते के गड्ढों और पाइपलाइन लीकेज की समस्या इस रास्ते की यातायात को बुरी तरह प्रभावित कर रही है। ऐसे में नागरिक समस्या से जुड़ी बात यही खत्म नहीं होती, वो इसलिए क्योंकि छत्रपति शिवाजी चौक के बाद मानोरा चौक से कुछ दूरी पर स्थित जीवन प्राधिकरण की पाइपलाइन फूटने से सोमवार को लाखों लीटर पानी व्यर्थ बह गया। सूत्र के अनुसार बीते एक साल से संबंधित रोड के कॉन्क्रीटीकरण का काम जारी है। ऐसे में रविवार देर रात 10 बजे यहाँ जेसीबी के माध्यम से संबंधित रोड पे जारी खोदकाम के दौरान जेसीबी की मार पकड़ने से पाइप फूट गई। नतीजतन यह पानी का फव्वारा करीबन 25 फीट ऊपर उड़ना शुरू हुआ। ऐसे में स्थानीय प्रशासन ने सोमवार को इस पाइपलाइन का कॉक बंद तो कर दिया, लेकिन तब तक लाखों लीटर पानी बह चुका था। मालूम हो कि शहर के अरुणावती बांध से मनोरा तहसील के बाईस गांवों को इसी पाइपलाइन से जल वितरण किया जाता है। पाइपलाइन फूटने से उड़ रहा ये फव्वारा बिजली के तारों को छूकर मुसीबत का सबब बनता नजर आया, जिस वजह से इस रास्ते से आवाजाही करने वाले वाहन चालकों और नजदीक के खेतों में काम के लिए जाने वाले रामनगर परिसर के नागरिक और मजदूर बिजली से टकरा रहे पानी के फव्वारे को देख सकते में पड़ गए थे, लेकिन गनीमत के बदकिस्मती से उपजी इस समस्या से कोई हानि नहीं हुई। बहरहाल बात जीवन प्राधिकरण के पाइपलाइन की लीकेज की हो या कछुआ गति से छत्रपति शिवाजी चौक पर जारी पाइपलाइन मरम्मत की, संबंधित प्रशासन को चाहिए कि वो नागरिक समस्याओं को सुलझाने के लिए सटीक नियोजन और सतर्कता दिखाए। BCN news के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।